नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परीचित दोस्तों पस्थित हूँ दोस्तों आप सभी की सेवा में कुछ एक महत्वपूर जानकारियों को ले करके जहां दोस्तों आम तोर पर आप अपने आसपास या कई लोगों को खुद ही देखते हैं कि उनके बाल और समय निकल जड़ जाते हैं फिर उन्हें कहीं भी जाने में शर्मिंदगी महसूस होती है लगता है कम ही उम्र में हमारे बाल क्यों गिर गए कई बार होता क्या है कि पॉल्यूशन के वज़ज़ से या फिर हमारे खान पान सहीं नहोंने की वज़ज़ से हमारे बाल और समय गिरने लग जाते हैं दोस्तों काफी लोगों के बहुत सारे बाल निकल जाते हैं बहुत कम उम्र में तो आज हम एक ऐसी और श्रद ही लेकर के आए हैं एक ऐसा नुस्खा लेकर के आए हैं दोस्तों जो आपकी इस प्रूब्लिम को छूमंतर कर देगा जी हां दोस्तों आपको करना क्या ह अब यह हम आपको फटा फट बता देते हैं जाधा वक्त न लेते हुए आप सबसे पहले अरंडी का ओयल लाइए 20 ml जी हां 20 ml और 30 ml ले लिजिए नारियल का तेल दोनों तेल को मिक्स कर लिजिए जी हां दोनों ओयल को एक में अच्छे से मिक्स कर लिजिए इसके बाद उसे स अच्छे धंग से मालिस हो जाए सर में तब आप अमरूद की पत्ते लाएं और 15-20 पत्ते हो सकते हैं उन पत्तों को पानी में उबालये जब पानी थोड़ा कम हो जाए यानि कि पत्ते अच्छी तरह से उबल जाए जब एक लिटर पानी में तो उस पानी से सर को दो लीजि अब आपके बाल गीले होंगे उन गीले बालों को ही आप क्या कीजे तॉलिय से बांदीजे सर को जब तक गीला है रहने दीजे उसको आधे घंटे एक घंटे तक छोड़ दीजे इसके बाद आप नॉर्मल पानी से तॉलिया हटाईए और नॉर्मल पानी से दोहो लीजे सर को इस प्रकार से अगर आप लगातार दो महीने तक करते हैं दोस्तों तो आप खुद ही देखेंगे कि आपके बालों में फरका जाएगा आपके बाल गिरने बंद हो जाएंगे, बाल हेल्दी हो जाएंगे, तूटने बंद हो जाएंगे और तोर आपके बाल नए आने भी सुरू हो जाएंगे तो देखा दोस्तों आज हम आपके लिए लेकर के आये थे हेर ट्रिट्मेंट जी हाँ अपने बालों को कैसे नेचुरली बनाए रखें और कैसे तूटते बालों को रोकें और नए बालों गाएं इसके लिए हम आज ये अश्रद ही लेकर के आये थे या नुस्खा लेकर के आये थे अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे दोस्तों कुछ एक और महतुपून जानकारियों को लेकर के तब तक के लिए हमें आग्या दीजे धन्यवाद नमस्कार